Hello friends, welcome to your YouTube channel I study जैसा कि आप सभी को पता चल गया होगा और ये अपडेट मैं भी आपको दे रहा हूँ कि हरियाना कोट कलर्क का जो एक्जाम है जिन भी केंडिडेट्स ने भरा है अभी इसकी वैसे 30 तारीक ही लास्ट डेट थी 30 ऑक्टोबर और बहुत ही जल्दी एक नोटिस आ गया है तीन तारीक को ये नोटिस आया था कि जो इसका जो पेपर है कोट कलर्क एक्जाम का जो computer based online paper होगा general knowledge का और English composition का ये 22, 23 और 24 को होने वाला है पंजाब हरियाना नियो देली और यूटी चंडिगड में जहाँ-जहाँ जिनके candidates के center बनेंगे या प्रिफरेंस होने जो भी भरी है आप इसी वीडियो में थोड़ी देर बाद ये देखेंगे कि मैं एक वीडियो को tag कर रहा हूँ इसमें ही साथ की साथ कि वहाँ पर previous year question paper जो है ना जो 2019-2020 में आया था उसको मैंने share किया है उसका paper का पूरा complete solution मैंने बताया है कि 50 नंबर की आपकी general awareness और 20 नंबर का जो objective type English आएगी और 30 नंबर का जो आपकी descriptive section आता है तो आप वो paper जरूर देख लें इसी वीडियो में थोड़ी देर बाद आप जो है उस वीडियो को मैं tag कर रहा हूँ वो वीडियो आटोमेटिक सुरू हो जाएगा और आपके जो admit card है वो 15-11 से डाउनलोड होने सुरू हो जाएंगे और demo test जो है जिस तरह से online कैसे paper आएगा familiarize करने के लिए online test के लिए वो 5-11 से साइट पर available होगा यह इनकी साइट है यहां से आप उसको देख सकते हैं तो उम्मीद करता हूँ कि सभी जो candidates हैं अपनी तयारी को और अच्छा रखेंगे hello friends welcome to your youtube channel i study आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक question paper share करने वाला हूँ discuss करने वाला हूँ यह जो paper है यह हरियाना court clerk के exam में आया था 2020 में previous year question paper है और आपको जैसा पता है कि अभी हाल में ही पंजाब राज के अंतरगत जो court है उनमें भी clerk की vacancy आई हुई है और आप सभी यह बात दिहान रखें कि जो हरियाना में जो pattern आता है और जो कि पंजाब सरकार के जो court clerk के जो paper है वो उनका pattern बिलकुल ही same है बस थोड़ा सांतर है कि कुछ question वहाँ पंजाब से related आएंगे जैसे कि इस paper में कुछ question हरियाना से related आए थे इसमें part A और party part B दो हैं part A में objective type question है और part B में descriptive based जो question है तो आई यह सुरू करते हैं पहला जो question है English में ही आता है यह paper English medium में आता है guarantee to an exporter that the importer of his goods will pay immediately for the goods ordered by him is known as letter of credit option a gohati high court is the judicature of तो जो gohati high court है वो आता है उसके अंदर नागा लेंड अर्माचल प्रदेश और असम यह सब आते हैं fire temple is the place of worship for which of the following religion fire temple कौन सा वर्सिप किसका वर्सिप प्लेस होता है कौन से धर्म के लोगों का तो जो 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 रो इस्ट्रियनियाज्म जो है इसके जो लोग है इसके जो इसका जो वर्सिप करते हैं उनके प्लेस को fire temple कहा जाता है वर्सिप प्लेस को तो इसका जो सही आंसर है वो है चाइना एंड बिर्टेन फिफ्ट क्वेश्चन जोर्जिया उजबेकिस्तान तुर्केमिनिस्तान बिकेम दा मेंबर्स अफ यून ओ इन दा इयर आफ नाइन्टी नाइन्टी टू आप एक बात और याद रखें कि इसमें नेगेटिव मार्कि होती है सेवंटी कोश्चन जो हैं आपके औबजेक्टिव टाइब में पेपर वन में 50 कोश्चन आपके आएंगे जनरल अवेरनेस से बीस कोश्चन आपके औबजेक्टिव टाइप आएंगे इंगलिस से और बाकी के जो 30 नंबर का जो पेपर है वो आपका 1440. Escape velocity of a rocket fired from the earth towards the moon is a velocity to get rid of the, इसका जो सही answer है, to get rid of the earth's gravitational pull. आठ्मा question है, for seeing objects at the surface of water from a submarine underwater, the instrument used is, जब submarine पानी के अंदर होती है, तो उस surface water में, उस पानी में, चीजों को देखने के लिए जो instrument यूज किया जाता है, that is known as periscope. G15 is an economic grouping of G15 जो है, वो एक economic group है, किसका? Third World Nations का. Himalayan Mountaineering Institute कहां पर है? It is situated in Darjeeling. 11th question, the minimum is to qualify for election of the Lok Sabha age 25 years. The members of Raj Sabha are elected for a term of 6 years. यह जो general awareness के question है, अलग-अलग section से आते हैं, geography हो गया, political science हो गई, history हो गई, science से हो गई, current affairs से हो गई, तो general awareness के जो हैं, आप अच्छे से तयारी करें. Again, मैं आपको बता दूँ, one fourth negative marking होती है. और जब आप paper one qualify कर जाएंगे, तो उसके बाद आपकी जो है, typing test होगा, 30 word per minute, second paper जो होता है, qualifying nature का, और इसके अलावा, Excel seat भी आपको दी जाती है, बनाने के लिए. आगे देखिए, 13th question है, ता phrase, bicameral legislature means, तो इसका होगा option C, a legislature consisting of a lower and upper chamber, तो जैसे हमारे यहां lower क्या है, लोकसभा है और अपर chamber है, राजसभा, bicameral legislature, वैसे मैं आपको in terms of parliament बता रहा हूं, बट जैस स्टेट में bicameral legislature है, तो आप देखोगे कि कहीं कहीं विदान सभा और विदान परिसत दोनों ही होती हैं. The power of Supreme Court of India to decide dispute between the center and the state falls under its, तो अगर center और states के बीच में कोई dispute है, तो Supreme Court के वो किस power के अंदर आएगा original jurisdiction. 15th question, who is the author of the book, winning like विराट, think and succeed like कोली, तो इसका जो सही आंसर है, अभी अभी रूप भट्टा चारे, इन्होंने ये बुक लिखी है. 1679, इसमें ये तीनों ही provision लिए गए है, option D is the correct answer, आप इसका PDF form जो है, description box से डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने वहाँ पर जो है, इसको attach कर दिया है, paper को. Red flag is the premier air-to-air combat exercise, combat training exercise of, तो ये red flag है, जो ये है, United States of America. 18th question, which telescope was used to determine the dark matter and is not made up of tiny primordial black holes as stated by Stephen Hawking, जो नहीं दिया था, तो ये है, option B, Sabaru Telescope. 19th question, 7th April to 14th April is observed as National Handloom Week. Which movie got the best movie title award at Filmfare Awards 2019, 2019, तो 2019 में जो Filmfare Award जिसको मला था, best movie title का, that is Raji. Which award is given in the field of scientific research, scientific research के चेतर में जो अवाड दिया जाता है, that is G.D. Birla Award. 22th question, Indian Cricketer has been named as Wisden's Leading Cricketer in the World for 2018. 2018, 2018, 2018 में, Wisden's Leading Cricketer का जो खिताब जिने मिला था, वो थे, विराट कोहली. 22th question हो गए है, सबी से उमीद करता हूं कि वो अपना तैयारी को अच्छा रखेंगे, और अपनी जो है, selection को share करेंगे. इसके लावा एक और request है आपसे, अगर आपको वीडियो प्लीज अगर अच्छा लगे तो share करें, चैनल को subscribe करें, बहुत ही छोटा सा YouTube चैनल है, आप भाईयों की, बेहनों की, जो मुझे मदद मिलेगी, जो भी इसके viewers हैं, तो मुझे बहुत अच्छा भी लगेगा, और पाईगी, next question है, वासिंग सोडा is the common name for sodium carbonate, option one, which of the following movies won the 89th academy awards for the best picture, तो आप देखोगे कि film and animation की category से भी 3 question हमने अब तक देख चुके हैं, तो 89th academy awards का जो best picture का award जीता था, वो था Moonlightner, Galilio was an Italian astronomer who discovered all of the above, Jobius Nakia developed the telescope, discovered four satellites of the Jupiter, discovered the moment of pendulum, produces a regular time measurement, 26th question number, Epsom England is the place associated with horse riding, who have the power to decide an election petition, तो election petition की अगर कोई है, तो उसकी पावर जोए, that lies only in high courts, 28th question है, बायो, how much percent of the FDI, foreign direct investment inflow increased during the last six year as per annual report 2018-19 of the department of for promotion of industry and internal trade, तो इसका answer is option D-79, author Khushwan Singh ने कौन सी बुक लिखी है, print to Pakistan, कौन सी तारीक हो, the 2019 UN International Day of Friendship is celebrated, जुराई 30, which of the following is the largest gland in human body, liver, name the, the name Kunja Rani Devi, किसे associated है, कौन सा game खेलती है, weight lifting, skating on ice is possible, because science related question है, कि skating ice पर क्यों possible है, तो इसका answer है, the pressure on the ice, due to skate melts the ice by lowering its melting point, forming a thin film of water, who won the 2019 Japan Open Tennis title, इसका answer है, option C, Nawak Djokovic, Rayon is chemically glucose, what is the middle name of the batsman, Sachin Ramesh Tendulkar, which is the third most common gas found in the air we breathe, तीसरी सबसे common कौन सी gas है, जो हमें मिलती है, जो हम सांस लेते हैं, आरगन, who has been appointed as the new chairman of CBIC, तो इसका सही answer है, प्रनव कुमार, दास्पी के दास, as per the newspaper reports, government of India has finally agreed to purchase advanced MRS for its naval forces, तो इस ये पूचाए क्या है, ये aircrafts है, 40 question, who among the following is the president of a country at present, has also been the prime minister in between his presidential terms, तो व्लादी मिर पुतिन, who among the following can remove the governor of a state from office, की राजिपाल को कौन हटा सकता है, तो इसका answer है, प्रेजिजेंट, in which among the following cases, the Supreme Court of India propounded the theory of basic structure of constitution, केशवानन्द भार्ती, और ये आज तक की सबसी, अकेला ऐसा case है, जिसको आज तक की सबसे जादा जजों ने एक साथ चेयर करके सुना है, ते तालीजबा कोस्चिन है, इन विच येर गुआ वाज फॉर्मली एसिमिलेटे इन टेरिटरी जोफ इंडिया भाई ट्वेल्थ अमेंडमेंट एक्ट विच मीड़ कुआ दमन दीव ए यूटी यूनियन टेरिटरी ओप्शन दी 1963, विच अमोंग दे फॉलोइंग साइन ट्रीटी ऑव बेसीन इन 1802 विद बिटिस इस्ट इंडिया कंपनी तो इसका अंसर है बाजी राउ दिती है, विच अमोंग दे फॉलोइंग वाज दे फर्स्ट मुनिसिपल कॉर्पोरेशन सेट अप इन दा यर 1687 तो सबसे पहले कौन सा मुनिसिपल कॉर्पोरेशन 1687 में भारत में स्थापित किया गया, इसके बाद है कि जो चंदर सेखर आजाद है, उनकी जो है, कैसे कह सकते हैं, कि उनका जो है मातरतु दिवस कम मनाया जाता है, तो वो है 27 फरवरी 1931, ठीक है, सहीधी दिवस. When is the International Day of Eradication of Poverty, observed every year, 17th of October, MNST International is an organization associated with which of the following fields, Protection of Human Rights, which of the following five-year plans recognize human development as the core of all developmental efforts, 8th five-year plan, इसके बाद 50th question, last question है, General Awareness के section का, Grand Central Terminal Park Avenue, New York, is the world's largest railway station, इसके बाद 20 question और आपके objective टाइप आए थे, इंग्लिस के, मैं आपको फिर बता दूं कि इसका पैटरन सेम ही है, चाहे आप पंजाब स्टेट का जो है, कलर का एक्जाम दे रहे है, कोट कलर का एक्जाम, चाहे आप हरे आना, इनका पैटरन हमेशा से यही रहा है, अभी तक चेंज नहीं हुआ है, और ना ही अभी आने वाले एक्जाम में चेंज होने की उम्मीद है, तो देखिए, यह कुछ लॉजिकल कॉश्चन थे की, की सलेक्ट दा कॉंबिनेशन ओफ नंबर सो देट दा लेटर्स अरेंजड अकॉर्डिंगली विल फॉर्म ए मीनिंग्फुल वर्ड तो कैशल यह हो गया, इसमें फहिमाईन हो गया, इसके बाद है, कुछ इडियम थे, तु फ्लाइ ओफ दा हिंडल, तु लूज वन स्टेंपर, अपना आपा खो देना, एक ग्रीन हॉर्न, एक एन्वियस लेड़ी, हाड प्रेश्ड, हाड प्रेश्ड मी इन दिफिकल्टीज, मिस्पैल्ट वर्थ पूछना था, तो कैंडिडेट ने यहां पर लिखा हुआ, यह स्पैलिंग है, इसके बाद यह मिस्पैल्ट है, यहां पर ओफेंस में E मिसिंग है, तो यह करेक्ट आंसर है, रैत का मतलब होता है गुसा, अपोजिट वर्ड पूचा है तो हो जाएगा डिलाइट, टैसिट का मतलब होता है मौन और यहां पर है रिटन, एल यौर का मतलब होता है आकर्शिक और रिपल्शिव जो आपको आकर्शित ना करें, मंदेन संसारिक, हैवनली हमारे अलोकिक संसार से सम्मंदित, इसके बाद synonym आई थे कुछ प्रिवी इसका मतलब होता है secret, reciprocate, interchange, vilify, defame, rap, criticize, entice, tempt, insert the correct words, expression, father shall return within an hour, it is time you went home, why don't you sit beside me, these are the 70 questions asked in previous year question paper of haryana court clerk exam held in 2020, तो 70 यह question objective type question है, इसके बाद देखिए descriptive जो section है, इसको आपको ध्यान से attempt करना है, अपने writing beautiful, आप calligraphy जिसको बोलते हैं, उसको improve कीजिए, अच्छे से साफ साफ लिखिए, क्योंकि इनको जो paper को जो check करता है, वो senior level के officers होते हैं, तो आपका first impression is the last impression, इसलिए अच्छे से attempt करना सीखिए, write an essay on 150 words, जेट सो उस अबदों में आपको कोई word किस पर लिखना है, एससे लिखना है, life after school, unity is strength, internet influence on society, a train journey, इसके बाद paper आता है, check-in question का, जिसमें पूछते हैं, या तो वो formal letter या informal letter, जिन से formal letter नहीं लिखने आते हैं, आपको video मिल जाएगा, मैंने 4-5 video बग डाले हुए हैं अपनी playlist में, formal letter आप उसमें से लिखना अच्छे से सीख सकते हैं, और informal letter भी वहाँ पर मैंने discuss किया है, तो ये आपकी दो, और कोसिस आप ये करें कि आप वहाँ पर formal letter लिखें, formal letter पेपर में आप attempt करें, तो ये दो question हैं, आपके सामने हैं, इसके बाद write a precise of the following paragraph, in not more than one third number of words of total passage, इसको ध्यान से पढ़िए, और इसके एक तिहाई paragraph को अपने सब्दों में हमें लिखना होता है, ये total 30 number के हो जाएंगे, और देखिए, translation आता है, हिंडी to English, ये भी आपका पांच नमबर का होता है, तो आपके 30 number हो गई आपके descriptive से, और 70 आपके हो गई objective type से, 100 marks का ये paper होता है, पर आप ये ध्यान रखें कि जो 70 marks का जो आपका paper है, केवल उसमें आपकी one fourth जो है negative marking होती है, descriptive में वो applicable नहीं होती, क्योंकि descriptive paper है, तो उम्मीद करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आया होगा, प्लीज वीडियो को like करें, share करें, और चैनल को subscribe करें, thanks for watching.